दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी रशिया वर्सेस यूक्रेन का वॉर हमें देखने को मिल रहा है और इसी बीच अगर ग्लोबल MARKET को लेकर कोई बड़ी न्यूज़ निकल कर आती है तो वो डायरेक्ट MARKET को हिट करती है। और उसी बीच यहाँ पर एक बड़ी अपडेट हमें देखने को मिल रही है, जहाँ पर आप देख सकते हैं Iran fires missile at Erbil US consulate Tehran. तो यहाँ पर आज के दिन काफ़ी बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है कि ईरान ने काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में, काफ़ी बड़ी नंबर्स में मिसाइल दागे हैं यूएसए के ऊपर, यानी कि अमेरिका के ऊपर मिसाइल दागे गए हैं। जैसा कि आपको पता है कि ईरान और अमेरिका के संबंध पहले से ही काफ़ी अच्छे नहीं हैं, जिस कारण से यहाँ पर आज के दिन हमें यह अटैक भी देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर एक गुड न्यूज़ ये है कि इसमें कुछ भी कैजुअलिटीज नहीं हुई है, यानी कि कोई भी यहाँ पर मारे जाने की खबर निकलकर नहीं आई है। आप देख सकते हैं as many as 12 missiles were fire Sunday towards the US consulate in Iraq's northwest city of Erbil, with several missiles hitting the building, Iraqi US security official से। तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ आज के दिन हमें आते हुए देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं अब ये चीज़ें MARKET के अंदर और ज़्यादा अनसर्टेनिटी क्रिएट कर सकती है। यानी कि मेरा सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि MARKET के अंदर अगर आप इन्वेस्ट कर रखा है या फिर आप एक ट्रेडर हैं और MARKET के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ग्लोबली हर एक न्यूज़ पर आपको नज़र बनाए रखनी है, क्योंकि एक भी न्यूज़ MARKET को अभी पूरी तरीके से हिट करने के लिए साबित हो सकती है। अब बहुत सारे इन्वेस्टर्स कहेंगे कि ये जो न्यूज़ है ये हम आपको ओल्ड न्यूज़ शेयर कर रहे हैं या फिर गलत न्यूज़ शेयर कर रहे हैं। तो द टाइम्स ऑफ इजराइल आप अगर गूगल पर सर्च करेंगे तो वहाँ पर आप कंप्लीटली इस न्यूज़ को पढ़ पाएंगे और यहाँ पर आप डेट भी देख पाएंगे 13 मार्च 2022, आज ही के दिन ये न्यूज़ निकल कर आई है। तो बात करें कि इस न्यूज़ से MARKET के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ सकता है, तो ओवरऑल अगर ग्लोबल MARKET वीक होता है तो उसी का एक नेगेटिव इंपैक्ट हमें इंडियन stock market के ऊपर भी देखने को मिल सकता है। और अभी तो MARKET को सिर्फ एक वजह चाहिए, अगर यहाँ पर एक भी वजह निकल जा मिल जाती है तो आपको MARKET में अगेन जो सेलिंग प्रेशर है वो हावी होते हुए देखने को मिल सकता है। तो सिंपल सा मतलब यही है कि कल के दिन भी MARKET में काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी आपको देखने को मिलेगी, एक गैप डाउन यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिस कारण से अगर आपको प्री MARKET पीरियड में ही MARKET में काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर देखने को मिले तो आपको यहाँ पर ब्लाइंडली इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, बल्कि बल्कि आपको जो हमारी तरफ से कुछ क्वालिटी स्टॉक सजेस्ट किए जा रहे हैं उनके अंदर आप एसआईपी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, MARKET में ये बहुत सही समय है जहाँ पर आप बल्क इन्वेस्टमेंट नहीं करते हुए एसआईपी को स्टार्ट कर सकते हैं। और एसआईपी को आप करेंगे तो क्या होगा, यहां पर अगर MARKET और ज़्यादा क्रैश होता है तो आप वहां पर और बाय ऑन डिप करेंगे, MARKET फिर अगर क्रैश होता है तो फिर आप बाय ऑन डिप करेंगे। अगर Nifty 50 15,000 रुपये के लेवल तक भी जाता है तो वहां पर Nifty 50 के कुछ दिग्गज शेयर्स भी क्रैश होंगे तो वहां पर बाय ऑन डिप करिए। तो इससे क्या होगा, जब ये जो सिचुएशन है ये शॉर्ट टर्म की है और जैसे ये सिचुएशन से मार्क पूरी तरीके से बाहर आ जाएंगे, MARKET में अगेन आपको बुल रन हावी होते हुए देखने को मिलेगा। और MARKET में जब भी बुल रन हावी होता है तो सबसे पहले Nifty 50 की जितनी भी दिग्गज कंपनियां हैं उन्हीं में हमें काफ़ी शानदार प्रॉफिट बनते हुए देखने को मिलता है। तो इसी स्ट्रेटेजी को आप फॉलो कर सकते हैं, MARKET क्रैश हो या ना हो, लेकिन आप एसआईपी करिए और क्वालिटी स्टॉक्स को ही पिक करके चलिए। तो ये छोटी सी अपडेट थी MARKET से रिलेटेड जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जहां पर साढ़े आठ सौ रुपए का शेयर कल से आपको एक सौ सत्तर रुपए के प्राइस पर देखने को मिलने वाला है। कंपनी का नाम है Ramkrishna Forgings Limited. Last trading session में छह परसेंट की तेजी हमें इस शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। अब बात करें रामकृष्ण फोर्जिंग्स लिमिटेड का शेयर साढ़े आठ सौ रुपये का शेयर कल से हमें एक सौ सत्तर रुपये पर देखने को क्यों मिल रहा है। कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए स्प्लिट अनाउंस किया था टेन इस टू टू के रेशो का, यानी कि अगर मैं आपको इसको सिंपली लैंग्वेज में समझाऊं तो यदि आपके पास एक शेयर है रामकृष्ण फोर्जिंग्स लिमिटेड के, तो एक शेयर के बदले पांच शेयर कंपनी आपको स्प्लिट के रूप में देने जा रही है, जिसकी एक्स डेट 14 मार्च 2022 देखने को मिल रही है। यानी कि कल के दिन साढ़े आठ सौ रुपये का शेयर आपको एक सौ सत्तर रुपये में देखने को मिलेगा। और अगर ऑलरेडी आपने शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आप स्प्लिट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और आपके डीमेट अकाउंट के अंदर जो नंबर ऑफ शेयर्स है, जो एक्स्ट्रा नंबर ऑफ शेयर्स है, वो आपके डीमेट अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिए जाएंगे। कंपनी अच्छी है, लेकिन इस कंपनी के अंदर हमें वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। आप देखेंगे तो शेयर्स हमें बीच में आठ सौ रुपये के लेवल तक जाते हुए देखने को मिला था, then again वहाँ से फ्री फॉल हुआ था, फिर वापस तेज़ी आई थी, फिर क्रैश होते हुए देखने को मिला था, फिर यहाँ पर तेज़ी आई और फिर हमें क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कंपनी ने रिटर्न्स बनाकर तो दिए हैं, लेकिन अगर आप इसके चार्ट पैटर्न को देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलती है। और रिटेल इन्वेस्टर हमेशा यही गलती करते हैं कि अपर लेवल से एंट्री ले लेते हैं और नीचे के लेवल पर, यानी कि जब शेयर क्रैश हो जाता है वहां पर आप इस कंपनी को या फिर किसी और कंपनी को भी लॉस में बेचकर बाहर निकल जाते हैं। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि कंपनी के ऊपर आपका भरोसा कैसा है, कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स कैसे हैं और कंपनी के टेक्निकल लेवल्स किस हिसाब से बन रहे हैं। इन सबको एनालिसिस करने के बाद ही आपको किसी भी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है। चलिए अब बात कर लेते हैं कल अगर MARKET में गिरावट होती है तो किन क्वालिटी स्टॉक्स को आपको पिक करना है। दो शेयर्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं, जिसमें सबसे पहले शेयर्स का नाम है TITAN company limited. TITAN company limited जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें एक परसेंट की तेजी शेयर के अंदर देखने को मिल रही है। वहीं अगर आप TITAN कंपनी लिमिटेड का पिछले एक साल का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो 67% के शानदार रिटर्न्स कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए। MARKET में गिरावट के चलते भी यहाँ पर शेयर्स के अंदर कोई बड़ी गिरावट हमें देखने को नहीं मिली है और यही खासियत होती है क्वालिटी स्टॉक्स की। बात करें कि कल के दिन ये शेयर्स क्यों फोकस में रहने वाला है, क्योंकि रिसेंटली TITAN लिमिटेड ने यहां पर ग्रेट हिट्स का 17.5 परसेंट स्टेक एक्वायर करा है, जिसको लेकर ये शेयर्स के अंदर कल के दिन हमें शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है tech Mahindra limited. Tech Mahindra limited को लेकर भी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जिस कारण से कल के दिन भी ये शेयर्स काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है। आप देख सकते हैं चौदह सौ अट्ठासी रुपये का शेयर, यहाँ पर कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स तो काफ़ी अच्छे हैं ही, और साथ ही साथ टेक महिंद्रा ने यहाँ पर एक एक्विजिशंस करी है थर्डवेयर सॉल्यूशंस के अंदर 100% स्टेक कंपनी ने एक्वायर कर लिया है, यानी कि पूरी की पूरी कंपनी खरीद ली है, जिस कारण से टेक महिंद्रा के अंदर भी आपको शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। कंपनी फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है टेक महिंद्रा के। अगर दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट भी मैं आपके सामने प्रेजेंट करूं तो जहां कंपनी का रेवेन्यू और कंपनी का नेट इनकम काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट अगर आप यहां पर भी खरीदारी करना चाहते हैं या ऑलरेडी खरीदारी करके बैठे हैं तो आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अब हमारी लास्ट अपडेट के बारे में, जिसमें एलआईसी के IPO को लेकर बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। आप देख सकते हैं government is time till May twelve to launch LIC IPO without filing fresh paper with SEBI. तो यहाँ पर अगर IPO लेकर आना है गवर्नमेंट को तो अब यहाँ पर 12 मई तक का समय है। 12 मई के बाद में यहाँ पर दिक्कतें वापस गवर्नमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और यहाँ पर 12 मई अब हमें बहुत इंपॉर्टेंट डेट डिक्लेयर होते हुए देखने को मिल रही है एलआईसी के IPO की। अभी आपको बता देना चाहता हूं कि रशिया वर्सेस यूक्रेन के क्राइसिस के बीच में गवर्नमेंट ने एलआईसी के IPO को पेंडिंग रख रखा है, क्योंकि यहां पर गवर्नमेंट का मानना है कि अगर इस सिचुएशंस में एलआईसी के IPO की डेट अनाउंस कर दी जाती है तो यहां पर एलआईसी के IPO का हाल भी कुछ पेटीएम के IPO के इस तरह हमें देखने को मिल सकता है, जिस कारण से यहां पर एलआईसी का IPO अभी हमें पेंडिंग में देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर एलआईसी का IPO डिले होता है तो कहीं ना कहीं STOCK MARKET के ऊपर भी हमें उसका प्रेशर बनते हुए देखने को मिलेगा। तो 12 मई बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, जहां पर अगर गवर्नमेंट IPO को लेकर नहीं आती है तो कुछ बड़ी दिक्कतें हमें गवर्नमेंट के लेवल पर आते हुए देखने को मिल सकती है। तो इस डेट को भी आप अपने नज़र में बनाए रख सकते हैं।